नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Vikas Pandey और आप सभी को imperial art में तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये है CorelDRAW के badge का क्लास और आज के क्लास में हम BEST BUY SELLING BADGE को बनाना सीखेंगे। इस थंबनेल को सेलेक्ट करेंगे और साइड कर लेंगे। एक गाइडलाइन लेंगे दोस्तों और इसे सेंटर में ले आएंगे और यहाँ पे टूलबार में जाकर थ्री पॉइंट कर्व्स को लेना है हमें और इस गाइडलाइन से यहाँ से यहाँ तक एक लाइन ड्रॉ करेंगे और इसे थोड़ा सा कर्व का शेप देंगे। ये देखिए परफेक्ट है। इसे नीचे की ओर भी हमें ले जाना है लाइन को और एक अच्छा सा एक कर्व का शेप देंगे कि देखिए ये परफेक्ट है। और इस ऊपर वाले लाइन को यहाँ पे गाइडलाइन में हमें मिला देना है शेप टूल को सेलेक्ट कर। और ये देखिए यहाँ भी इस लाइन को हमें यहाँ पे मिला देना है। अब हमें यहाँ पे कंट्रोल की को प्रेस रखते हुए इसे ड्रैग करेंगे और राइट क्लिक कर देंगे और ये डुप्लीकेट हो जाएगा। और इस लाइन को हमें क्रॉस करना है। ये देखिए शेप टूल को सेलेक्ट कर, ये देखिए यहाँ से इसे ऊपर की ओर ले जाना है और इस लाइन को हमें यहाँ से ऊपर की ओर ले जाना है, क्रॉस कर देंगे। ये अब परफेक्ट है। अब नीचे के पॉइंट को भी हमें ज्वाइन करना है। ये देखिए ये ऐसे क्रॉस करेंगे और यहाँ भी सेम प्रोसेस हमें अप्लाई करना है। ये अप्लाई हमने कर दिया है और यह परफेक्टली सेट हो गया है। इस गाइडलाइन को अच्छे से सेंटर में ले आए, थोड़ा सा और अच्छे से सेंटर में ले आना है, तभी जाकर एक अच्छा सा शेप हमें मिलेगा। ये देखिए इस लाइन को हम थोड़ा सा नीचे की ओर ले जाते हैं। ये अब परफेक्ट सेट हो गया है। ये देखिए दोस्तों, थोड़ा सा नीचे और ये हल्का सा ऊपर, ये परफेक्ट है। ये परफेक्टली सेट हो गया है। अब इस गाइडलाइन को डिलीट कर देंगे। टूलबार में जाना है और यहाँ पे स्मार्ट फिल को चूज़ करेंगे और फिल कर देंगे। फिल हो गया है, इसे हम बाहर निकाल कर इस बॉर्डर को डिलीट कर देंगे और ये इसे सेंटर में कर लेते हैं। ये देखिए परफेक्टली शेप रेडी हो गया है। अब टूलबार में जाकर कंटूर को लेना है और इसे शेप के आउटर में पॉइंट को अंदर की ओर ट्रैक करेंगे। ये देखिए, और छोड़ देंगे। कुछ इस तरीके का दिखेगा ये। और यहाँ पे अब हमें इस आउटर लाइन को, पॉइंट को, ये देखिए पॉइंट से नन कर देंगे, आउटलाइन हट जाएगा। स्मार्ट फिल टूल से इसे फिल कर देंगे। ये परफेक्टली हो गया है। यहाँ पे इसे अंदर वाले शेप को रेड कलर से फिल कर देंगे और आउटर वाले जो शेप है उसे भी रेड कलर से फिल कर देना है। अंदर वाले को सेलेक्ट रखेंगे और यहाँ पे एडिट फील में जाएंगे। एडिट फील में फाउंटेन फील को क्लिक करना है और इसे स्ट्रेट, ये देखिए इस तरीके से इसे सेट कर लें और इस वाइट को हमें आई ड्रॉपर टूल से येलो कलर पिक करना है। ओके कर देंगे। देखिए दोस्तों, गजब का इफेक्ट इस badge में आ गया है। ऐसे ही हम आउटर वाले को भी सेट करने जा रहे हैं। फाउंटेन फील में जाएंगे और इसे भी हमें, ये देखिए, इसे रोटेट कर ऐसे सेट कर लेंगे और यहाँ पे वाइट वाले को क्लिक कर यहाँ कलर को चेंज करना है हमें। ये देखिए आई ड्रॉपर टूल से येलो कलर लेंगे और इसे भी ओके कर देंगे। ये परफेक्टली एक अच्छा सा बहुत गजब का इफेक्ट इसमें आ गया है। और आउटलाइन को आउटलाइन पेन से हमें चेंज करना है। आर जी बी आर को 150 ले लेंगे और जी को 12 और बी को भी हम 12 ले लेते हैं और इसे बिहाइंड फील्ड और स्केल विथ ऑब्जेक्ट कर देंगे। और यहाँ पे दोस्तों इसे 8 पॉइंट में ले लेना है इसके विड्थ को और ओके कर देंगे। ये कुछ इस तरीके का दिखने लगेगा और ये परफेक्ट दिख रहा है। यहाँ पे पॉलीगोनल टूल से एक पॉलीगॉन ड्रॉ करेंगे और इसे हम शेप टूल को सेलेक्ट कर इसे कुछ इस तरीके से सेट कर लेंगे और वर्टिकली मिरर वर्टिकली कर देंगे। ये स्टार का शेप रेडी हो गया है। इसे शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए अंदर की ओर ड्रैग कर लेंगे और यहाँ पे इसे देखिए सेंटर में रखना है, थोड़ा सा बाहर कर लेते हैं, फिर से एक सेंटर में रखेंगे और कंट्रोल की को प्रेस रखते हुए ऊपर की ओर ले जाएंगे। कलर को फिल कर लेंगे, आउटलाइन रिमूव कर देंगे। फिर कंट्रोल की को प्रेस रखते हुए नीचे की ओर लाएंगे, राइट क्लिक कर देंगे। यहाँ पे राइट क्लिक कर देना है, डुप्लीकेट हो गया है। और अब टेक्स्ट लिखने हैं दोस्तों, BEST BUY, तो टेक्स्ट टूल से BEST BUY लिखेंगे, B E S T enter buy B U Y, इसे सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट से सेंटर में इसे कर लेंगे। सेंटर में हो गया है और टेक्स्ट से इसे सेट करना है। फॉन्ट को हमें जो है थोड़ा सा इसे लेंगे, देखिए दोस्तों नीचे की ओर जाएंगे। इसके लिए हमें फॉन्ट चूज करना है, थोड़ा सा और नीचे। ये देखिए दोस्तों यहाँ पे जो फॉन्ट है रॉकवेल, रॉकवेल फॉन्ट को लेना है रेगुलर को, और ये परफेक्ट मुझे लग रहा है।
इसे शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए इसे ड्रैग कर लेंगे, इसे और छोटा करेंगे, शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए अंदर की ओर ड्रैग करेंगे, ये परफेक्ट है। इसे सेंटर में ले आएंगे, यहाँ पे सेट हो गया है। बट यहाँ पे देखिए दोस्तों गैप नहीं है, शेप टूल में जाना है और इसे थोड़ा सा ड्रैग कर लेंगे, ये देखिए खींच लेंगे, ये परफेक्टली गैप भी आ जाएगा और ये परफेक्ट दिखने लगेगा। और इसे सेलेक्ट कर रेड कलर से फील कर देंगे, ये देखिए इसे ग्रुप कर देते हैं, सेलेक्ट कर साइड कर लेंगे, बैकग्राउंड को सेंटर में ले आएंगे, इसे सेलेक्ट कर शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए छोटा करेंगे थोड़ा सा और इसे अब इस बैकग्राउंड में यहाँ पे सेट करना है। शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए छोटा करेंगे, देखिए ये सेट हो रहा है, थोड़ा सा ऊपर की ओर करना है, कंट्रोल की को प्रेस रखते हुए ऊपर ले जाएंगे और एक बार थोड़ा सा शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए अंदर की ओर, ये सेट हो गया है, ये परफेक्टली सेट हो गया है दोस्तों। तो दोस्तों ये था आज का क्लास और दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की क्लास आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक करें, share करें, सब्सक्राइब करें और किसी भी तरह के प्रश्न के लिए कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, मैं उसका उत्तर ज़रूर दूंगा। हम अगले क्लास में बहुत जल्द मिलेंगे एक और नए badge के साथ। Thanks for watching.